अपने मायके के खेतों में प्रकृति का और खेतों का आनंद लेते हुए मुझे आनंद लेते हुए बहुत आनंद आया। और साथ ही मैं ये भी बताना चाहूँगी कि मेरा बचपन इन्हीं खेतों की गलियों में बीता है। हम लोग यहीं खेला करते थे और पके हुए बेर खाया करते थे और ये है हमारी गाय और ये हमारे धान की फ़सल। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक और ब्लॉग में। तो मेरे और मेरे बालक के विद्यालय में हो चुके थे अवकाश दशहरे के और हम चल पड़े हैं रातों रात अपने मायके की ओर। आपको सुनकर बहुत आश्चर्य हो रहा होगा कि रात में ही जाने की आवश्यकता क्यों आन पड़ी है, क्योंकि सुबह सुबह हमारे पतिदेव चले जाएँगे अपने दफ्तर। तो हम माता जानकी और श्री राम जी के दर्शन करते हुए और चल पड़े हैं अपने मायके की ओर। परंतु यह क्या, हमारी जो पुष्पक विमान है उसका ईंधन ही समाप्त। तो ईंधन भरने वाले यंत्र के पास जाकर हमने उसमें ईंधन भरवाया और फिर से हम चल पड़े हैं अपने मायके की गलियों में। रात में अंधेरा, डरावनी सड़कें और रास्ते में मिला हमें ये जेपी सीमेंट का प्लांट जो रोशनी से नहा रहा था, कितना खूबसूरत लग रहा था। फिर इस तरह हम लोग अंधेरे को चीरते हुए पहुँच गए अपने मायके। यहाँ पहुँचते ही बालक राम ने दूरदर्शन देखना कर दिया है आरंभ और हमें लग गई थी रास्ते में बहुत अधिक ठंड, जिसके कारण हमें लेना पड़ा इस अग्नि माता का सहारा। चूल्हे पर जलाई आग और हमने खूब सारी सेंकी। अगली प्रातः मेरी बड़ी बहन भी पधार चुकी हैं मायके, क्योंकि इनकी भी और इनके बालक की भी छुट्टियाँ हो चुकी थी और माता श्री पता नहीं किस चीज़ की खोज में लगी हुई हैं। और इस कमरे की हुई थी सफाई, तो ये सभी की तस्वीरें रख रही हैं और ये हैं हमारे पिताजी जिनका स्वर्गवास हो चुका है। अब इतने बड़े घर में हमारी माता श्री अकेले रहती हैं, यानी कि हमारी मम्मी अकेले रहती हैं। और दीदी ने रख दिया है तस्वीरों को सही जगह पर। और यहाँ पर जब सफाई चल अभियान चल रहा था तो दूरदर्शन पर रख दिया गया था कपड़ा ताकि वह मैली ना हो जाए। और अरबी के पौधों को दिखाने के पश्चात मैं चल पड़ी हूँ अपने माता श्री के पीछे पीछे खेतों की ओर, क्योंकि हमारी माता श्री क्या करती हैं कि प्रातः होते ही अपनी गाय लक्ष्मी को बांध कर आती हैं खेतों में चरने के लिए। वो वहाँ पर घास चरती है और इसके पश्चात संध्या होते ही माता श्री उनको खोलकर वहाँ से ले आती हैं। हमने देखा कि खेतों में धान यानी कि चावल की फसल के साथ साथ कुछ सब्जियाँ भी उगाई गई हैं, जैसे कि लौकी और एक चीज़ और है, ये कहलाता है बरिहा। इससे बनाई जाती हैं बड़ी, और बड़ी खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। आप लोग को तो ज्ञात ही होगा कि बड़ी होती क्या है, परंतु अगर आपको ज्ञात नहीं है तो आने वाले समय में मैं उसका भी वीडियो आप लोग के साथ साझा करूँगी, तब आप लोग को पता चल ही जाएगा कि आखिर बड़ियाँ होती क्या हैं। उड़द की दाल और अदरक वगैरह मिक्स करके और बहुत सारे मसाले ऐड करके इसको बनाया जाता है।
तो हम तो आए ही थे मम्मी के साथ खेतों पर, परंतु उनके दो नवासे भी आए थे, एक मेरा बालक और एक हमारी बड़ी बहन का बालक भी यहाँ पर आया हुआ था। और यहाँ पर खेत में एक आम का वृक्ष था जो अब सूख चुका है। और यहाँ आते ही हमने देखा कि धान की फ़सल कितनी सुंदर है और कितनी लहलहा रही है। और यहाँ की किसान है मेरी माता श्री। अब इनको देखकर इनको कितना प्रसन्न, प्रसन्नता होती होगी। तो ये रही हमारी माता लक्ष्मी और मम्मी उसको लेने जा रही हैं। अब इन दोनों ने कहा कि हमने अच्छा मैदान हमें मिल गया है तो चलो कर लेते हैं थोड़ी सी कुश्ती। तो इन दोनों ने आपस में कबड्डी कबड्डी करके स्टार्ट किया और फिर एक दूसरे को धर पटकना आरंभ कर दिया। शुरुआत की लड़ाइयों में थोड़ी बहुत धरपटक हुई और थोड़ी बहुत नोक झोंक हुई। इसके पश्चात ये महायुद्ध महासंग्राम में बदल गया और दोनों ने रोना आरंभ कर दिया। इसके पश्चात मम्मी ने कहा कि अब रोना बंद करो। फिर किसी तरह इनको समझाया बुझाया गया और फिर हम लोग वापस घर की ओर चल पड़े हैं लक्ष्मी जी को लेकर के। जब ये दोनों बालक आउट ऑफ़ कंट्रोल हो जाते हैं मतलब समय सीमा से बाहर हो जाते हैं, तब वे अपनी नानी की बात सुनकर ही मानते हैं। जब वो कह देती हैं तब ये सुन लेते हैं और इनको जो है तो घर जाने की समय में भूख सता रही है और रास्ते चलते चलते ये चारा चरते हुए चल रही हैं। राम भी बहुत आनंदित है क्योंकि खेतों में रहना शहरों में कहाँ मिलता है। तो खेतों में घूमते घूमते हम लोग अब घर की ओर चल पड़े हैं। गौ परिवार की बात कहें तो यह अपने परिवार में गौ माता अकेली हैं। इनका एक बछड़ा था जिसकी अभी कुछ ही समय पहले मृत्यु हो चुकी है। वह किसी बीमारी से ग्रसित था और गौ माता इस समय हमें दूध उपलब्ध नहीं करा पाती हैं। कुछ समय के पश्चात एक खुशखबरी हमें प्राप्त होगी। इनकी एक पुत्री या फिर पुत्र का जन्म होगा, तभी हमें दूध प्रदान करेंगी। और धान की फ़सल इस वर्ष बहुत ही अच्छी है। तो हर किसान को देखकर अपने खेतों को बहुत ही ज़्यादा प्रसन्नता होती है तब जब खेत लहलहा रहे हों। और यही हमारे खेतों का भी हाल था। हमें इनको देखकर बहुत अधिक प्रसन्नता हुई। खेतों में तो हमने घूम लिया, अब पहुँचते हैं घर और देखते हैं कि लक्ष्मी माता का घर आगमन के बाद क्या कार्य होता है। ये है रात रानी का पौधा। छोटे छोटे फूल खिलते हैं इसमें और रात्रि में बहुत ज़्यादा खुशबू देते हैं। कुछ अनार के पौधे लगे हैं और कुछ गुड़हल के, यानी कि लाल वाले फूलों के, और ये है आम का वृक्ष। तो घर आने के पश्चात लक्ष्मी माता पीती हैं पानी और इनके लिए पहले से ही पानी मम्मी यहाँ रख देती हैं और ये आते ही सीधे जाकर उसी पानी में गिर पड़ती हैं। इसके पश्चात मम्मी इनको अच्छी तरह से प्यार से सहलाती हैं, भोजन, रात्रि का भोजन देती हैं।
और राम लोग यहाँ बिस्किट खा रहे थे तो थोड़ा सा टुकड़ा मुझे भी। जैसे ही संध्या हुई, हम सभी चल पड़े हैं माता रानी के विसर्जन में सम्मिलित होने के लिए। तो हमारे घर के पास एक दुर्गा मंदिर, स्थायी दुर्गा मंदिर है। तो ये जो दुर्गा माता की झांकी होती है, वो हमारे घर के पास तक आती हैं और वहीं पर नृत्य होता है, बैंड बजता है, जयकारे लगते हैं, माता जी की आरती होती है। और इसके पश्चात जो माता रानी का मंदिर है, वहाँ पर माता रानी मिल कर के और फिर वापस चली जाती हैं विसर्जन की ओर। और यही सब नृत्य, आरती, जयकारे होते हुए और छोटे बच्चों का और बड़े लोगों का नृत्य देखते हुए हमने माता जी को विसर्जित किया। उनसे प्रार्थना की कि इस संसार का कल्याण हो, सभी सुखी हों, सभी निरोगी रहें, किसी को भी कोई भी तकलीफ़ ना हो। और इस प्रकार माता रानी का आशीर्वाद प्राप्त करके और हमने एक वीडियो भी बनाया जो आपके साथ साझा कर रहे हैं कि हमारे गांव में भी नवरात्रि कितने धूमधाम से मनाई जाती है। और यहाँ पर राम और रुद्र ने भी जमकर नृत्य किया और आनंद उत्सव मनाया। नवरात्रि में माता रानी की विदाई की। और यहाँ पर ये तीसरा बालक है जिसका नाम है धैर्य, ये भी राम का।